Flipkart app से आपको Personal loan apply कैसे करना है, देखिए स्क्रीन पे देख पा रहे हो, देखिए मुझे लिमिट मिल चुकी है दो लाख रुपए। अभी देखिए इसको मिनिमाइज कर सकते हो, मैंने कितना पैसे आप ले सकते हो, पचास हज़ार से लेकर दो लाख के अंदर भी पैसे ले सकते हो। उसमें आपको देखना है कितना मंथ का ईएमआई बन रहा है, आपको चूज करना है। और देखिए उसमें आपको बैंक अकाउंट में कितना मिलेगा, आपको कितने महीने में आपको कितना सारा पेमेंट करना पड़ेगा, सारा डिटेल्स दिखाया गया है। और देखिए मेन पॉइंट है, आपको देखिए जो बैंक आपको फाइनेंस दे रहे हैं, एक्सिस बैंक फाइनेंस दे रहे हैं, उसमें आपको इंटरेस्ट कितना लग रहा है पर मंथ या पूरा Loan का इंटरेस्ट कितना है, सारा डिटेल्स देखना है। अभी चलिए इसको अप्लाई कैसे करना है सारा प्रोसेस मैं बताता हूँ कंप्लीटली। आपको देखिए Flipkart में आ जाना है, आपको जैसे Flipkart ओपन करना है, देखिए Flipkart के नीचे देखेंगे ऑप्शन लिखा है अकाउंट में आपको सिलेक्ट करना है। देखिए यहाँ पर Personal loan लिखा है और एक्सिस बैंक का जो पे लेटर है उसमें आपको क्लिक नहीं करना है, Personal loan में आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पर Personal loan लिखा है, आपको सिक्स मंथ लेके सेवेंटी टू मंथ तक आपको ईएमआई बन सकती है। और जो जो डिटेल्स है आपको सिर्फ पैन कार्ड देना है, सारा डिटेल्स हो जाएगा। देखिए पेपरलेस वर्क है, आपको सिर्फ यहाँ पर लिखना है, आपको पैन कार्ड डालना है, जो भी आपका पैन कार्ड होगा फिल करने का। तो आपको देखिए नीचे आएगा आपका फर्स्ट नेम और मिडिल नेम, जो भी आपका नाम होगा उसके अंदर से आपको फर्स्ट नेम और मिडिल नेम देना है। जब मिडिल नेम नहीं है तो मिडिल नेम छोड़ देना है, नीचे जो लिखा है सर नेम उसको आपको फिल करना है। जैसे फिल करना है देखिए लास्ट नेम लिखा है उसको आपको फिल कर देना है, जो सर नेम होगा वो फिल कर देना है। डेट ऑफ बर्थ आपको डाल देना है, जो भी पैन कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है उसके अंदर से डेट, मंथ और ईयर आपको सब कुछ इस तरह से फिल कर देना है। फिल करके देखिए नीचे आएगा आपको अब जो भी सैलरी हो या सेल्फ एम्प्लॉय उसमें आपको चूज कर देना है। अभी देखिए मेल फीमेल आपको उसमें चूज करना है। चूज करने के बाद देखिए नीचे ऑप्शन एक आएगा, यहाँ देखिए पिन कोड, देखिए आप जहां भी रहते हो ये आधार कार्ड में जो भी पिन कोड है आपको पिन कोड वहाँ फिल करना है। आपको पिन कोड यहाँ जैसे फिल करेंगे आपको देखिए बॉक्स में टिक लगाना है, तभी जाके नेक्स्ट का बटन है जो कलर में नहीं है तो ऑटोमेटिक कलर हो जाएगा, उसमें नेक्स्ट में क्लिक कर सकते हो। जब गलती होगा तो आपको नहीं होगा, आपको जीमेल डाल देना है। जैसे सारा फिल कर देंगे देखिए बॉक्स में टिक लगाएंगे, नेक्स्ट पर बटन यहाँ पर क्लिक का ऑप्शन आ चुका है। आपको देखिए सब कुछ फिल कर देना है, करेक्टली है, आपको एक बार चेक कर देना। देखिए दोबारा से आपको करेक्ट नहीं कर सकते। देखिए पैन कार्ड आ गया, नाम आ गया, सरनेम आ गया, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ आ गया। यहाँ देखिए मैंने सब कुछ फिल कर चुका हूँ, पैन कार्ड और जो भी नाम है, जीमेल, डेट ऑफ बर्थ सारा फिल कर चुका हूँ। यहाँ देखिए अभी बॉक्स में टिक लगा के आपको नीचे जो नेक्स्ट बटन में आपको क्लिक करना है। देखिए इस तरह से प्रोसेसिंग होगा। देखिए आपको थोड़ा सा बैक नहीं करना है, थोड़ा सा वेट करना है। आपको देखिए Personal loan लिखा होगा, योर एप्लीकेशन डिटेल्स, इस तरह से प्रोसेसिंग हो रहा है, प्रोसेस हो रहा है। नेक्स्ट पेज आ चुका है। देखिए यहाँ पर एड्रेस डिटेल डालना है। देखिए आपको पिन कोड आपको फिल करना है, जहां भी आपको पिन कोड है, हाउस नंबर डालना है, बिल्डिंग नंबर जो भी आपका हाउस नेम होगा, हाउस नंबर होगा, नेम फिल करना है। अभी देखिए एरिया, कॉलोनी या रोड नेम, जो भी आपका घर है जहाँ पर आपका बैंक है या स्कूल है या जो भी आपका एड्रेस होता है, आपको सब कुछ फिल करना है। चलिए फिल कर देते हैं, आपको सिटी ऑटोमेटिक आ जाएगा, जो भी पिन कोड डालते हो ऑटोमेटिक सिटी आ जाएगा, ठीक है। देखिए सब कुछ फिल करते ही ऑटोमेटिक नेक्स्ट का बटन आ चुका है। देखिए ग्रीन कलर का, आपको उसमें नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। देखिए सब कुछ नहीं फिल करेंगे तो ग्रीन का बटन, नेक्स्ट का बटन नहीं अवेलेबल होगा। देखिए दूसरा आ गया, देखिए डिटेल्स कुछ भेजना है। अभी देखिए जो भी जॉब करते हो, जहां भी जॉब करते हो, मतलब जो भी सेल्फ एम्प्लॉय हो, उसमें आप जॉब क्या करते हो इसके अंदर से डालना है। देखिए हमने रिटेलर है तो रिटेलर डाल सकते हो, कंपनी नेम, जो भी कंपनी नेम इधर उधर से डाल सकते हो, कुछ वेरीफाई नहीं है, कुछ भी वेरीफाई नहीं है, लेकिन सिबिल चेक किया जाता है, सिबिल के बेसिस में Loan मिल रहा है, ठीक है। मैं अभी कंपनी नेम डालता हूँ। मंथली इनकम देखिए तीस हज़ार से ऊपर आपको डालना है, तीस हज़ार से बिल्कुल नीचे नहीं डालिए। अभी देखिए नीचे जो लिखा है आपको पैसे किस तरह से मिलती है, आपको कैश या ऑनलाइन दोनों में डाल सकते हो। जब पैसे आपका अकाउंट में मिल रहा है हर समय तीस से चालीस हज़ार हम डेट में आता है तो ऑनलाइन भी कर सकते हो, मैं कैश में करके। अभी देखिए देखिए इसमें एक भी गलती करते हो तो नेक्स्ट का बटन नहीं आएगा, ठीक है। ऊपर जो लिखा है मैं देखिए कुछ गलती कर चुका हूँ, यहाँ पर आपको जो भी है रिटेलर उसको आप चूज कर देना है। देखिए मैं रिटेलर अभी डालता हूँ, नेक्स्ट का बटन ऑटोमेटिकली यहाँ आ जाएगा, ग्रीन कलर हो गया। देखिए इसमें रिटेलर में डाल देता हूँ, इसमें क्लिक कर देंगे, देखिए नेक्स्ट का बटन आ चुका है। अभी नेक्स्ट में क्लिक करते हैं। देखिए सारा कंप्लीट फिल करते ही आपको इस तरह से प्रोसेसिंग करना है, मतलब वेट करना है। देखिए सारा डॉक्यूमेंट्स आपको रिसीव हो जाएगा Flipkart के जो एक्सिस बैंक की तरफ से, और सारा आपको चेक किया जाएगा। देखिए अब मुझे जीमेल में इस तरह से तीन मैसेज आ चुका है। देखिए पहला तो मैसेज आ चुका है, आपका सिबिल चेक किया जा रहा है। सब जो Loan है आपका सिबिल के बेसिस में आपको Loan मिल रही है। सिबिल आपका ठीक ठाक है तो Loan हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा, इस ऐप नहीं दूसरे ऐप से या तीसरे ऐप से कहीं ना कहीं तो Loan हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। सिबिल आपका अच्छा खासा होगा, सेवन फिफ्टी से ऊपर है तो हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा आपको। डिपेंड करता है किस ऐप से Loan लेना चाहते हो, जिसका उसमें इंटरेस्ट कम है या बेनिफिट अच्छा है, जो Loan क्लोज कर सकते हो, पैसे कम मिलता होगा। देखिए तीन मुझे जीमेल में मैसेज आ चुकी है, आपका सिबिल चेक किया जा रहा है सब तरफ से, आपका कितना सिबिल है, और डिपेंड करता है आपको Loan कितना मिलेगी, ठीक है। ये सारा कंप्लीट करते ही इस तरह से सारा कंप्लीट वेरीफाई होने के बाद देखिए यहाँ लिखा है you are good to go, इस तरह से लिखा है you approval limit दो लाख रुपए, ठीक है। अभी देखिए कोई लोग बोलते हैं दो लाख मिल चुका है, मैं सारा लिमिट ले लूंगा। अभी देखिए मंथली कितना देना पड़ रहा है, आपको बैंक अकाउंट में कितना मिलेगी, आपको डायरेक्टली पैसे कितना आपको ज़्यादा देना पड़ेगा। मतलब Loan तो आपको दो लाख मिला है, बैंक अकाउंट में एक लाख अस्सी या एक लाख नब्बे मिल गया, आपको टोटल कितना देना पड़ेगा, दो लाख तीस या दो लाख पचास, वो भी देखना है। यहाँ सारा डिटेल्स क्या है उसमें आपको क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर दो लाख लिखा गया है, पचास हजार मिनिमम पचास हजार से लेकर दो लाख के अंदर आपको चूज करना है कितना ले सकते हो। मिनिमम पचास हजार से नीचे नहीं होगा, उसके ज़्यादा दो लाख के अंदर आपको ले सकते हो। देखिए यहाँ पर मंथ दिखा है थर्टी सिक्स मंथ ले सकते हो, थर्टी थ्री मंथ है, थर्टी मंथ है, ट्वेंटी सेवन मंथ है। अभी देखिए व्यू और मोल प्लान में जाएंगे, अभी और भी मंथ कमते आएगा, आपको जितना मंथ आपको चूज करना है उतने मंथ पैसे दे सकते हो। देखिए मान लो अभी मैंने पचास हज़ार लेना चाहता हूँ, यहाँ देखिए थर्टी सिक्स मंथ भी है, आपको हर महीने देना अठारह सौ तैंतीस रुपये। आप कैलकुलेट कर सकते हो थर्टी सिक्स मंथ में कितना ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। ये लोग लूट रहे हैं, आपको ध्यान रखना है कि Loan जितना ज़्यादा मंथ होगा उतना आपको पैसे ज़्यादा देना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ आप चेक कर सकते हो, कैलकुलेटर हिसाब से चेक कर सकते हो पर मंथ कितना है और टोटल मंथ हिसाब कर सकते हो आपको पैसे कितना देना पड़ेगा। मान लो कि मैंने पचास हज़ार लेना चाहता हूँ, अभी देखिए कितना मंथ का ईएमआई बन रही है, मैं छः मंथ का ईएमआई में लेना चाहता हूँ। यहाँ देखिए प्रोसेसिंग फीस आपको ग्यारह सौ अस्सी रुपये कट जाएगी, आपको बैंक अकाउंट में forty eight thousand eight hundred rupees आपको बैंक अकाउंट में मिलेगी। आपको देखिए पर मंथ आठ हज़ार आठ सौ दो रुपया पर मंथ आपको देना पड़ेगा छः मंथ का ईएमआई। इसमें आपको इंटरेस्ट रेट जो है उन्नीस परसेंट। देखिए आपको जितना मंथ का ईएमआई बनेगी बहुत कम मंथ का बनेगी, आपको इंटरेस्ट बहुत कम लगेगी। जब थर्टी सिक्स मंथ या तीस मंथ जो दो साल एक साल करते हो तो उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट लगेगी। आपको ईएमआई और टोटल कैलकुलेट करोगे उसमें देखिए पंद्रह बीस हज़ार का डिफरेंट आएगा। ज़्यादा ईएमआई मंथली रहेगा, ज़्यादा ईएमआई आपको पेमेंट करना पड़ेगा। देखिए इसमें टर्म एंड कंडीशन लिखा गया है, आपको कितना लेट फीस लगता है, जो भी आपको पेनल्टी लगता है, कोई एक दिन या दो दिन का ईएमआई में जब लेट कर देते हो सारा डिटेल्स दी गई है, सारा डिटेल्स दिखाई गई है, आपको बॉक्स में टिक लगाना है, टर्म एंड कंडीशन जो है कंटिन्यू में कंफर्म एंड कंटिन्यू में क्लिक करना है। तो चलिए इसमें क्लिक कर जैसे करते हैं, देखिए यहाँ पर पैसे आपको बैंक अकाउंट में मिलने से पहले जिस बैंक में अकाउंट में पहले डिटेल्स डालना है, जिस अकाउंट में पैसे भी आपको मिलेगी। और देखिए ऑटो डेबिट का है सेटअप करना पड़ेगा, मतलब जो भी बैंक अकाउंट में पैसे ले लेते हो ऑटो डेबिट हो जाएगा। आप मंथली जो पाँच तारीख या एक तारीख के जो भी डेट बना होगा उस ऑटोमेटिक ही पैसे चला जाएगा। आपको नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड होना चाहिए, तभी सेट करेंगे तभी जाके पैसे मिल जाएगी। देखिए ये जो बैंक एक्सिस बैंक आपको Loan दे रही है, एक्सिस बैंक के ऑफिशियली वेबसाइट में जाना है, वहाँ चेक कर सकते हो। Loan apply जब करते हो वहाँ इंटरेस्ट रेट चेक कर सकते हो, या Flipkart में आके देख सकते हो वहाँ पर इंटरेस्ट कितना है। Flipkart में बहुत ज़्यादा रहता है क्योंकि Flipkart जो है एक पार्टनर है एक्सिस बैंक की तरफ से Loan मिले, मतलब जो भी एक्सिस बैंक डायरेक्ट आपको Loan देगी जो रेट में कम रेट में मिलेगी, लेकिन Flipkart में आपको वही उसका डबल में रेट इंटरेस्ट के साथ ही मिल सकती है। मेरा मानना है कि जो भी Loan लेना चाहते हो पहले देखना है कितना इंटरेस्ट के साथ आपको Loan मिल रही है और ईएमआई कितना ईएमआई के साथ Loan ले रहे हो, आप टोटल कैलकुलेट कर सकते हो कितना आपको पेमेंट करना है, तभी जाकर Loan apply करके ले सकते हो। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.